स्मार्ट ज्योमेट्री नया थ्योरम। स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम, एक व्यक्ति ने एक आवासीय भूखंड खरीदा है जिसकी परिधीय भुजाएं चित्र एक में दर्शाए अनुसार क्रमशः 50, 38, 34 और 42 फीट हैं। भुजा ए बी सड़क के साथ 50 फीट है और कोण बी सी डी 45 अंश से अधिक और 90 अंश से थोड़ा कम है। दिए गए डेटा से आवासीय भूखंड का लेआउट जमीन पर मार्क करें। हिंट, यह स्पष्ट है कि सड़क पर केवल भुजा ए बी 50 फीट सीमांकित है। लेआउट के लिए ए बी सी डी चतुर्भुज के डायगोनल ए सी और बी डी का मान ज्ञात होना चाहिए। कोण बी सी डी के एग्जैक्ट मान जानने के लिए स्मार्ट ज्योमेट्री के नए थ्योरम को अप्लाई करना जरूरी है। प्रिय दर्शकों, आपको आवासीय भूखंड के लेआउट के लिए भुजाओं बी सी और सी डी के बीच का कोण स्मार्ट ज्योमेट्री के नए थ्योरम अप्लाई करके ज्ञात करना आवश्यक है। तत्पश्चात डायगोनल ए सी और बी डी का मान ज्ञात किया जा सकता है। यदि आप प्रॉब्लम के सल्यूशन में रुचि रखते हैं तो कृपया फोन नंबर नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच पर संपर्क करें और अपनी ईमेल आईडी मेल करें ताकि विस्तृत सल्यूशन आपको भेज सके। धन्यवाद। Geometry Genius Contest को आयोजित करने का उद्देश्य स्कूली छात्रों को इनोवेशन और इन्वेंशन के लिए प्रेरित करना है। यह उनके आइडियाज को बौद्धिक संपदा अधिकार IPR के अंतर्गत पंजीकृत करने और अपने उद्यमों में करियर बनाने के लिए प्रेरित करता है। क्या आपने कभी प्रतियोगिता में दिए गए प्रश्न के सल्यूशन के बारे में सोचा है? चित्र एक दर्शाता है कि स्मार्ट ज्योमेट्री के नए थ्योरम पटवारी मैप बनाने और भवन निर्माण इंजीनियरिंग के लिए उपयोगी है। नई स्किल्स सीखने के लाभ। Geometry Genius Contest से आपकी योग्यता का परीक्षण होता है और आप बुद्धिमान और आविष्कारशील बनते हैं।
यह आपको भविष्य के लिए करियर और उद्यम की योजना बनाने का अवसर देता है। स्मार्ट ज्योमेट्री के नए कॉन्सेप्ट की अवेयरनेस से नए शोध के कई मार्ग खुलेंगे।